नमस्कार दोस्तू मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर करंटली टाटा की तरफ से 6 गाडियां इंडियन मार्केट में बेची जाती हैं जिन में से 4 का क्रैस टेस्ट ग्लोबल एंड कैप में किया जा चुका है इन 4 ही गाडियों ने टेस्ट में 4 और 5 स्टार रेटिंग से स्कोर किये हैं जो ये बताते हैं कि कमपनी अपने गाडियों को किस हद तक मजबूत बनाती है इसके अलावा इन सभी गाडियों के लगातार मैं आपको कई सारे खतरनाक एक्सिडेंट्स भी दिखाता हूँ को ग्लोबल एंड कैप में 5 स्टार रेटिंग क्यों मिले है केरला से मेरे एक वीवर ने मुझे मेल किया है और टाटा एल्ट्रॉज और ट्रक के बीच हुए एक्सिडेंट की जानकारी दी है अगर आपके पास भी किसी एक्सिडेंट का फोटो या वीडियो है तो प्लीज सारी डिटेल्स के साथ मेरे एमेल, फेस्बुक या फिर इंस्टाग्राम पेज पर शेयर करें इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वो सारे एक्सिडेंट्स भी देख सकते हैं जिनके वीडियोज नहीं पोस्ट हो पाते हैं यह एक्सिडेंट्स रीसेंट्ली केरला में किसी जगहां पर हुआ है जिसका न्यूज गाड़ी वाड़ी ने भी अपने वेबसाइट पर शेयर किया है दोनों वियेकल्स की फोडोज को देखकर साफ पता चल रहा है कि यह टकर आमने सामने से तेज रफतार में हुआ है अब यह एक्जैक्टली कैसे हुआ इसकी जानकारी नहीं है लेकिन देखने में ऐसा लग रहा है कि यह ओवर टेक करने के चकर में हुआ है जिसके बाद एल्ट्रॉज ट्रक को फारते हुए उसके अंदर ही घुच गई है हाला कि तेज स्पीड में इतना ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने के बाद भी हैजबैक का एपिलर बिल्कुल वैसे का वैसा ही सेफ है उसमें कहीं से भी कोई नुकसान नहीं आया है जो ये बताता है कि अंदर बैठे पैसेंजर्स भी सेफ होंगे और ये चीज गाड़ी वाड़ी के न्यूज में भी मेंशन है आप देख सकते हैं ट्रक को इतना ज़्यादा डैमेज देने के बाद भी गाड़ी ऐसे खड़ी है जैसे मानो इसमें कुछ हुआ ही नहीं अगर इसी जगहां पर कोई टॉप सेलिंग हैजबैक होती तो उसका क्या हाल होता ये आप अच्छे से सोच सकते हैं ऐसे एक्सिडेंट्स को देखकर हमें समझना चाहिए कि हमारे और हमारे फैमिली के लिए एक सेफ कार की क्या इंपॉर्टेंस है हाला कि तेज रफतार में आपको कोई भी कार सेफ नहीं रख पाईगी क्योंकि इन पांच स्टार रेटेड गाड़ियों का भी क्रैस टेस्ट मात्र 64 किलो मेटर पर आर के स्पीड में ही हुआ है लेकिन फिर भी इन गाड़ियों में बैठ कर आप दो और तीन स्टार रेटेड कार से ज़्यादा सेफ रहेंगे तो गाईज इस वीडियो में बस इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंस में जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं धन्यवाद